हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका टेक्निकल अंकित में और मेरा नाम है अंकित। और आज की वीडियो सभी एंड्रॉइड यूजर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो गाइस, जैसा कि आपको पता होगा android 15 update अभी कुछ डिवाइस में आया है और जल्दी सभी डिवाइस में आ जाएगा। जो भी कंपेटेबल डिवाइस होंगे उन सभी android 15 update आ जाएगा। और गाइस, इस बार आपको android 15 update में काफ़ी सारे न्यू न्यू फीचर देखने को मिलते हैं। और गाइस, अभी जो ट्रेंडिंग में फीचर चल रहा है वो है private space का, जो कि मैंने एक वीडियो में कवर कर रखा है। तो गाइस, ये जो private space का फीचर है ये काफ़ी यूनिक फीचर है और आपको android 15 में लेटेस्ट देखने को मिलता है। तो गाइस, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप इस private space के फीचर को यूज कर सकते हो android 15 update में। तो गाइस, वीडियो बने रहिएगा, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। और गाइस, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, अभी तक मेरे डिवाइस में android 15 update तो नहीं आया है, अभी तक मेरे जितनी पास फ़ोन अवेलेबल है उनमें कोई सा android 15 update नहीं आया। बट मैं आपको इमेजेस के थ्रू प्रोसेस बता देता हूँ कि आप कैसे private space का फीचर यूज़ कर सकते हो अपने android 15 update में। तो गाइस, आपको सबसे पहले करना क्या है, तो गाइस ये जो private space का फीचर है आपको नाम सुन के ही पता चल गया होगा। आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में देखने को मिल जाता है जहाँ सिक्योरिटी का ऑप्शन होता है। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, मैं अपने फ़ोन की सेटिंग ओपन करता हूँ, मेरे पास Xiaomi का फ़ोन अवेलेबल है। तो गाइस, यहाँ मैं जैसे ही स्क्रॉल करता हूँ तो यहाँ आप नीचे की साइड देख सकोगे, यहाँ एक ऑप्शन दे रखा है प्राइवेसी प्रोटेक्शन। यहाँ मेरे प्राइवेसी प्रोटेक्शन के नाम से दे रखा है, आपके फ़ोन में सिक्योरिटी नाम से दे रखा होगा। तो गाइस, आपको इसी में देखने को मिल जाता है। आपको सिंपली से अपने जो फ़ोन है उसमें चले जाना है फ़ोन की सेटिंग में, उसमें सिक्योरिटी नाम से ऑप्शन होगा अपने फ़ोन की सेटिंग में। और गाइस, जैसे आपके फ़ोन में android 15 update रन कर रहा होगा तो जैसे आप सिक्योरिटी ऑप्शन में जाओगे वह आपका private space का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे उस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा private space का। तो गाइस, आपको private space को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे सिलेक्ट करोगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो गाइस, यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ आप अपना डेडिकेटेड गूगल अकाउंट से private space को क्रिएट कर सकते हो। जैसे आप ये कर लो तो यहाँ आपको सेटअप पे क्लिक करना है। जैसे आप सेटअप पे क्लिक करोगे तो गाइस, जो आपने अकाउंट बनाया होगा आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। आपको सेटअप कर लेना है। सेटअप करने के बाद यहाँ आप अपने private space का लॉक पैटर्न चूज कर सकते हो। आपको कैसा रखना है, पिन रखना है, पैटर्न रखना है, पासवर्ड रखना है, कैसा भी यहाँ आप लॉक रख सकते हो। जैसे आप रख लो तो यहाँ आपको अपना लॉक सेलेक्ट कर लेना है और उसे कंफर्म कर देना है। जैसे आप उसे कंफर्म कर दो तो गाइज यहाँ होगा क्या, आपका ऐप ड्रॉअर क्रिएट हो जाएगा। जैसे आप अपने फ़ोन के होम स्क्रीन पर आओगे तो गाइस जो आपका ऐप ड्रॉअर होगा वहाँ आपका private space क्रिएट हो जाएगा और गाइस जो भी आप अपने ऐप्स हाइड करना चाहोगे वहाँ आप हाइड कर सकते हो। तो गाइस और वहाँ एक इंस्टॉल का ऑप्शन दे रखा हो, जैसे कि मैं आपको इमेजेस के थ्रू दिखा देता हूँ। यहाँ एक इंस्टॉल का ऑप्शन दे रखा है, ये पूरा ऐप ड्रॉअर है private space का जो आपने ऑन करा है फीचर। तो गाइस यहाँ आप इंस्टॉल करोगे तो आप अपने डायरेक्ट गूगल प्ले स्टोर पे आ जाओगे, वहाँ से आप कोई सी भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करोगे तो वो डायरेक्ट आपके private space में आ जाएगी और वो हाइड रहेगी, किसी को शो नहीं होगी, वो डायरेक्ट आपके private space पे आ जाएगी जो आपने क्रिएट किया होगा। वो यहाँ आपके अदर एप्लीकेशन में शो नहीं होगी, आपके ऐप ड्रॉअर में शो होगी जो आपका private space होगा। और गाइस अगर आप private space फाइंड करना चाहते हो तो यहाँ जो आपका सर्च बार होता है यहाँ आप सर्च करके private space से फाइंड कर सकते हो। तो गाइस इस तरीके से आप android 15 update में private space के फीचर को यूज़ कर सकते हो, वही बिल्कुल ईजी तरीके से। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैंने आपको android 15 के private space feature को यूज़ करने का तरीका बता दिया। तो गाइस आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साइड में बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.